तो गाइज अगर सैमसंग के एक बेस्ट सीरीज की बात करें तो वो है इनकी ए सीरीज, जहां पर आपको काफी कमाल के स्मार्टफोन्स मिलते हैं मिड रेंज सेगमेंट से लेकर अपर मिड रेंज सेगमेंट तक। और गाइज सैमसंग का A fifty two, A seventy two smartphone काफी कमाल के रहे लास्ट ईयर, लेकिन भाई अब इस ईयर ना सैमसंग तैयारी कर चुकी है इनके अपग्रेड स्मार्टफोन या फिर आप बोल सकते हो इनके सक्सेसर स्मार्टफोन्स को लेकर आने की, Samsung Galaxy A fifty three smartphone और Samsung Galaxy A seventy three smartphone को। और गाइज ये दोनों ही स्मार्टफोन ना बहुत ही जल्द इंडिया के अंदर देखने को मिल रहे हैं, जहां पर ए फिफ्टी थ्री स्मार्टफोन के बारे में ऑलरेडी मैंने डिटेल में बात कर रखी है, अगर आपने अब तक नहीं देखा वीडियो के लास्ट में वीडियो दे दूंगा, जरूर देख लेना। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम डेडिकेटेड बात करने वाले हैं Samsung Galaxy A seventy three five G smartphone के बारे में, जानेंगे कैसा होगा ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर कब तक देखने को मिल रहा है, कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस, प्राइसिंग और सारी चीजें जानने वाले हैं। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हो A seventy three five G smartphone को लेकर वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना। है गाइस, मैं हूं शिवम और आप देख रहे हो TechHelper Shivam YouTube channel. Video को स्टार्ट करें तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस अगर बात करें सैमसंग के ए सेवेंटी थ्री स्मार्टफोन को लेकर ना, तो ए सेवेंटी टू से कुछ चीजें मुझे काफी कमाल की लगी। जहां पर अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन और लुक की बात करें तो Samsung Galaxy A seventy two smartphone से लगभग सिमिलर देखने को मिलने वाला है। इस बार भी आपको सिमिलर पॉलीकार्बोनेट यानी प्लास्टिक की बैक देखने को मिलेगी, प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिल जाएगा, दो से तीन कलर ऑप्शन के साथ में देखने को मिल जाएगा, जैसे आपको ब्लैक, ब्लू और गोल्डन जैसे कलर ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं। तो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन और लुक में कोई बहुत बड़ा चेंज इस बार भी आपको नहीं देखने को मिलेगा ए सेवेंटी टू से ए सेवेंटी थ्री के अंदर। इसके अलावा गाइस अगर बात करें फोन के डिस्प्ले को लेकर ना, तो यहाँ पर आपको सेंटर में पंचहोल कटआउट बिल्कुल सिमिलर देखने को मिल जाएगा, फ्लैट स्क्रीन रहने वाली है और इस बार भी आपको एक सुपर एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगी फुल एच डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ में। जहां पर अगर डिस्प्ले साइज की बात करें तो सिक्स पॉइंट सेवन इंच की डिस्प्ले साइज देखने को मिल जाएगी, लेकिन इस बार आपको one twenty hertz high refresh rate का सपोर्ट देखने को मिलेगा। गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन डिस्प्ले के ऊपर मिलेगी and in display fingerprint sensor का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको H D R ten plus का सर्टिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, सेवन हंड्रेड नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी, तो डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी देखने को मिलेगी। आपको one twenty hertz high refresh rate के साथ में एक स्मूथ एक्सपीरियंस और, अ, सुपर एमोलेड पैनल के बाद में जो कलर देखने को मिलेंगे डिस्प्ले के अंदर से वो भी कमाल के रहने वाले हैं। तो डिस्प्ले डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें ना तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ अच्छा खासा देखने को मिलता है। लेकिन गाइस जो मेन अपग्रेड मिलने वाला है वो मिलने वाला है इस बार परफॉर्मेंस के अंदर, जहां पर आपको क्वालकॉम चिपसेट देखने को मिल जाएगा, क्वालकॉम Snapdragon seven seven eight G. अभी जो चिपसेट है ना काफी ज्यादा पावरफुल है और इस प्राइस के ऊपर थोड़ा सा पुराना हो चुका है, बट मैं कह सकता हूँ बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमाइज है और काफी सारे फोन्स के अंदर हमने देखे हैं बहुत ही कम हीटिंग के साथ में आता है, परफॉर्मेंस बहुत ही स्टेबल और अच्छी देखने को मिल जाती है। तो परफॉर्मेंस वाइज इस चिपसेट के साथ में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको सात से आठ फाइव जी बैंड भी सैमसंग प्रोवाइड करा देगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको D D R four RAM और यू एफ एस की स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा गाइस अगर बात करें इस चिपसेट के साथ में अगर हम, अ, सॉफ्टवेयर और यू आई को लेकर एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ में स्मार्टफोन आने वाला है, इंडिया के अंदर वन you आई फोर पॉइंट वन के साथ देखने को मिल जाएगा। तो अगर परफॉर्मेंस को देखें तो बहुत ही कमाल का इस प्राइस के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा, डेफिनेटली मैं कह सकता हूँ। लेकिन अगर बात करें कैमरा सेक्शन को लेकर तो यहाँ पर मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ एक बड़ा जंप और एक बहुत ही बड़ा अपग्रेड देखने को मिल रहा है इस बार। आपको बैक में क्वाड रियर कैमरा ही देखने को मिलेगा, लेकिन जो लेंस है ना उनमें चेंजेस हैं।
प्राइमरी लेंस में इस बार आपको 108 मेगापिक्सल वाला सेंसर देखने को मिलता है, 64 मेगापिक्सल से यहाँ पर काफी आगे गया है सैमसंग। एंड यहाँ पर ये जो सेंसर रहने वाला है, आप सैमसंग का होगा या फिर सोनी का, ये कंफ्यूज हो, लेकिन यहाँ पर कंफर्म हो कि यहाँ पर एक सेंसर सोनी का ही देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जो सेकंड में लेंस देखने को मिलता है 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस बिल्कुल सिमिलर मिलता है, लेकिन इस बार आपको 5 मेगापिक्सल का मैक्रो और 5 मेगापिक्सल के डेप्थ की जगह ना 8 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस देखने को मिलता है जो कि 3x जूम के साथ में आएगा। एंड लास्ट में 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस भी दे दिया गया है। तो जो डेप्थ सेंसिंग लेंस होता है ना, जिसका कोई यूज नहीं होता है, उसे हटा के इस बार एक यूजुअल लेंस में बोल रहा हूं कि अच्छा किया है सैमसंग ने दे दिया है कि टेलीफोटो लेंस। अब भाई इस प्राइस के ऊपर टेलीफोटो लेंस भी दे दिया, मैक्रो लेंस भी दे दिया सैमसंग ने, और 108 मेगापिक्सल वाला प्राइमरी लेंस दे दिया। तो कैमरा डिपार्टमेंट को देखें तो मैं कह सकता हूं बेस्ट कैमरा आपको देखने को मिलने वाला है सैमसंग के a73 smartphone के साथ में। इसके अलावा भाई OIS का सपोर्ट देखने को मिलेगा, फोर के थर्टी एफ पी एस तक की रिकॉर्डिंग बैक से कर पाओगे, टेन एटी पी तक की रिकॉर्डिंग फ्रंट से कर पाओगे, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर फ्रंट के लिए दिया जाएगा। ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कैमरा डिपार्टमेंट बेस्ट हो जाता है। लेकिन अगर बैटरी और चार्जिंग की बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की लंबी बैटरी देखने को मिलेगी, छह हज़ार एम एच नहीं होगी गाइस। लेकिन हाँ, यहाँ पर आपको 33 वॉट के चार्जिंग का सपोर्ट मिल सकता है। एंड बॉक्स के अंदर शायद से इस बार चार्जर सैमसंग नहीं प्रोवाइड कराए, जो कि सैमसंग की A53 के साथ में भी होने वाला है। तो ये एक बहुत ही गंदी चीज कर रहा है सैमसंग, एप्पल का कॉपी कर रहा है और बाकी ब्रांड्स भी इसको देख के करेंगे ही। तो ये गलत चीज है भाई, बॉक्स के अंदर आप चार्जर प्रोवाइड नहीं कराओगे तो फोन भी रख लो यार, फोन भी मत दो, हमें पैसे ले लो बस। तो ये बहुत ही बेकार चीज है। इसके अलावा गाइस आपको आईपी रेटिंग देखने को मिलती है, IP67 की रेटिंग देखने को मिल जाएगी। 3.5 mm का ऑडियो नहीं, हेडफोन जैक फोन के अंदर से गायब किया गया है, कंफर्म हो चुका है। एंड टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलेगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर सपोर्ट देखने को मिलता है, तो आपका मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस कमाल का रहने वाला है। इसके अलावा गाइस आपको एक्सपेंशन ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। तो ये कुछ कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस हैं Samsung Galaxy A73 5G smartphone को लेकर। जहां पर अगर प्राइसिंग और इंडिया लॉन्च की बात करें तो Samsung Galaxy A73 smartphone, Samsung Galaxy A53 smartphone आपको बहुत ही जल्द इंडिया के अंदर साथ में देखने को मिल जाएंगे। मतलब आप कह सकते हो कि अप्रैल के एंड या फिर मई के फर्स्ट वीक में कंफर्म देखने को मिल जाएंगे। लेकिन अगर बात करें प्राइसिंग को लेकर तो यहां पर आप समझ लो कि Samsung Galaxy A72 smartphone चौंतीस हजार पांच सौ यानी thirty four thousand five hundred rupees के ऊपर आया था। एंड अगर बात करें सैमसंग गैलेक्सी A73 के अंदर तो काफी चीजें अपग्रेड मिलती है, परफॉर्मेंस के अंदर अपग्रेड मिलता है, कैमरा के अंदर काफी बड़ा अपग्रेड मिलता है एंड यहाँ पर काफी चीजें इंप्रूव की गई है। तो यहाँ पर मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ प्राइस इस बार एक से दो हजार रुपए ज्यादा हो सकती है एंड ये स्मार्टफोन पैंतीस से छत्तीस हजार के करीब अपने बेस वेरिएंट के साथ देखने को मिल सकता है और पैंतीस हजार के करीब भी सैमसंग की तरफ से एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है ए सीरीज के अंदर। तो भाई नीचे कमेंट करके आप जरूर बताओ कि आपको कैसा लगा यह स्मार्टफोन और आपके अकॉर्डिंग क्या कुछ प्राइसिंग होनी चाहिए। नीचे ये जरूर बताना कि आप में से कितने सारे लोग वेट कर रहे हो इस फोन का। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आओ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक और कमाल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिए।